आप सभी को जय मसीह की। आज हम बाइबल से वचन पढ़ेंगे। उत्पत्ति की किताब, उसका पहला अध्याय, वचन एक से तीस तक। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। उत्पत्ति एक एक। और पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था। तब परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडलाता था। उत्पत्ति की किताब एक का दो। तब परमेश्वर ने कहा, उजियाला हो, तो उजियाला हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का तीन। और परमेश्वर ने उजियाले को देखा कि अच्छा है, और परमेश्वर ने उजियाले को अंधियारे से अलग किया। उत्पत्ति अध्याय एक का चार। और परमेश्वर ने उजियाले को दिन और अंधियारे को रात कहा, तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ। इस प्रकार पहला दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का पाँच। फिर परमेश्वर ने कहा, जल के बीच एक ऐसा अंतर हो कि जल दो भाग हो जाए। उत्पत्ति अध्याय एक का छः। तब परमेश्वर ने एक अंतर करके उसके नीचे के जल और उसके ऊपर के जल को अलग अलग किया और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का सात। और परमेश्वर ने उस अंतर को आकाश कहा तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ। इस प्रकार दूसरा दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का आठ।
और परमेश्वर ने उस अंतर को आकाश कहा तथा साँझ हुई, फिर भोर हुआ। इस प्रकार दूसरा दिन हो गया। उत्पत्ति एक का आठ। फिर परमेश्वर ने कहा, आकाश के नीचे का जल एक स्थान में इकट्ठा हो जाए और सूखी भूमि दिखाई दे, और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का नौ। और परमेश्वर ने सूखी भूमि को पृथ्वी कहा तथा जो जल इकट्ठा हुआ उसको उसने समुद्र कहा। और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। उत्पत्ति अध्याय एक का दस। फिर परमेश्वर ने कहा, पृथ्वी से हरी घास तथा बीज वाले छोटे छोटे पेड़ और फलदायी वृक्ष भी जिनके बीज उन्हीं में एक एक की जाति के अनुसार होते हैं, पृथ्वी पर उगे और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का ग्यारह। तो पृथ्वी से हरी घास और छोटे छोटे पेड़ जिनमें अपनी अपनी जाति के अनुसार बीज होता है और फलदायी वृक्ष जिनके बीज एक एक की जाति के अनुसार उन्हीं में होते हैं, उगे और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। उत्पत्ति अध्याय एक का बारह। तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ, इस प्रकार तीसरा दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का तेरह। फिर परमेश्वर ने कहा, दिन को रात से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में ज्योतियाँ हो और वे चिन्हों और नियम नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो। उत्पत्ति अध्याय एक का चौदह। और वे ज्योतियाँ आकाश के अंतर में पृथ्वी पर प्रकाश देने वाली भी ठहरे और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का पंद्रह।
तब परमेश्वर ने दो बड़ी ज्योतियाँ बनाई, उनमें से बड़ी ज्योति को दिन पर प्रभुता करने के लिए और छोटी ज्योति को रात पर प्रभुता करने के लिए बनाया और तारागण को भी बनाया। उत्पत्ति अध्याय एक का सोलह। परमेश्वर ने उनको आकाश के अंतर में इसलिए रखा कि वे पृथ्वी पर प्रकाश दे। उत्पत्ति अध्याय एक का सत्रह। तथा दिन और रात पर प्रभुता करे और उजियाले को अंधियारे से अलग करे और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। उत्पत्ति एक का अठारह। तथा साँझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार चौथा दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का उन्नीस। फिर परमेश्वर ने कहा, जल जीवित प्राणियों से बहुत ही भर जाए और पक्षी पृथ्वी के ऊपर आकाश के अंतर में उड़े। उत्पत्ति अध्याय एक का बीस। इसलिए परमेश्वर ने जाति जाति के बड़े बड़े जल जंतुओं की और उन सब जीवित प्राणियों की भी सृष्टि की जो चलते फिरते हैं, जिनसे जल बहुत ही भर गया, और एक एक जाति के उड़ने वाले पक्षियों की भी सृष्टि की। और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। उत्पत्ति अध्याय एक का इक्कीस वचन। और परमेश्वर ने यह कह के उनको आशीष दी कि फूलो फलो और समुद्र के जल में भर जाओ और पृथ्वी पक्षी पृथ्वी पर बढ़े। उत्पत्ति अध्याय एक का बाईस वचन। तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ, इस प्रकार पांचवा दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय एक का तेईस वचन।
फिर परमेश्वर ने कहा, पृथ्वी से एक एक जाति के जीवित प्राणी अर्थात घरेलू पशु और रेंगने वाले जंतु और पृथ्वी के वन पशु जाति जाति के अनुसार उत्पन्न हो। और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति एक अध्याय चौबीस वचन। सो परमेश्वर ने पृथ्वी के जाति जाति के वन पशुओं को और जाति जाति के घरेलू पशुओं को और जाति जाति के भूमि पर सब रेंगने वाले जंतुओं को बनाया और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। उत्पत्ति अध्याय एक, पच्चीस वचन। फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएँ और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पक्षियों और घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं, अधिकार रखें। उत्पत्ति अध्याय एक का छब्बीस वचन। तब परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन्न किया। अपने ही स्वरूप के अनुसार परमेश्वर ने उसको उत्पन्न किया। नर और नारी करके उसने मनुष्यों की सृष्टि की। उत्पत्ति अध्याय एक का सत्ताईस वचन। और परमेश्वर ने उनको आशीष दी और उनसे कहा, फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ और उसको अपने वश में कर लो और समुद्र की मछलियों तथा आकाश के पक्षियों और पृथ्वी पर रेंगने वाले सब जंतुओं पर अधिकार रखो। उत्पत्ति एक का अट्ठाईस वचन।
फिर परमेश्वर ने उनसे कहा, सुनो, जितने बीज वाले छोटे छोटे पेड़ सारी पृथ्वी के ऊपर हैं और जितने वृक्षों में बीज वाले फल होते हैं, वे सब मैंने तुमको दिए हैं, वे तुम्हारे भोजन के लिए हैं। उत्पत्ति अध्याय 1 का 29 वचन। और जितने पृथ्वी के पशु और आकाश के पक्षी और पृथ्वी पर रेंगने वाले जंतु हैं, जिनमें जीवन के प्राण हैं, उन सब के खाने के लिए मैंने सब हरे हरे छोटे पेड़ दिए हैं। और वैसा ही हो गया। उत्पत्ति 1 अध्याय 30 वचन। तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सबको देखा, तो क्या देखा कि वह बहुत ही अच्छा है। तथा सांझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार छठवां दिन हो गया। उत्पत्ति अध्याय 1 का 31। प्रभु में प्रियो, आपको यह वचन पढ़कर आनंद आया होगा, यह मैं जानती हूँ, क्योंकि परमेश्वर का वचन हमें शांति, आनंद, प्रेम से भरता है और हमें अच्छा लगता है। आप सभी को प्रभु यीशु पिता परमेश्वर आशीष दे। आमीन। जब तक नया वीडियो न आए तब तक के लिए परमेश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद। हालेलुया। आमीन।